आज हम पढ़ेंगे class tenth subject mathematics topic बहुपद। बहुपद का निर्माण चर और अचर राशियों के संयोजन से होता है। इसमें दो प्रकार की राशियाँ होती हैं, एक चर राशि और एक अचर राशि। जैसे हमारे पास बहुपद है चार अक्ष। इस चार अक्ष में जो ये अक्ष अंग्रेजी अंग्रेजी वर्णमाला का जो अक्षर है वो बहु, बहुपद का चर राशि कहलाती है। बहुपद की चर राशि, इसको हम कहते हैं गणितीय संख्या को अचर राशि। तो बहुपद में दो प्रकार की चर राशि, दो प्रकार की राशियाँ होती हैं, एक चर राशि होती है और एक अचर राशि। अंग्रेजी वर्णमाला के जो अक्षर होते हैं उनको हम चर राशि के रूप में प्रदर्शित करते हैं और जो गणितीय संख्या होती है उनको हम अचर राशि के रूप में प्रदर्शित करते हैं। अब हमारे पास जो द्विघात जो बहु-, बहुपद है उसमें बहुपद में जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा वो द्विघात बहुपद है। इसके प्रकार की बात करें, द्विघात बहुपद के प्रकार की बात करें, टाइप की बात करें, तो जिस घात का बहुपद है उसी घात के बहुपद के नाम से उसको जाना जाएगा। अब जैसे हमारे पास है चार अक्ष, यहाँ अचर राशि जो चर राशि है उसकी जो उच्चतम घात है वो एक है, इसलिए हम इसको कहेंगे रैखिक बहुपद। रैखिक बहुपद। दूसरे प्रकार, दूसरे जैसे हमारे पास है चार अक्ष स्क्वायर, इसमें चर राशि की उच्चतम घात है दो, इसको हम कहेंगे द्विघातीय बहुपद। द्विघात बहुपद। फिर जैसे घात तीन हो जाती है, चार एक्स क्यूब है, इसको त्रिघातीय बहुपद, त्रिघातीय बहुपद। अब हमारा जो इम्पोर्टेंट बहुपद है वो हमारे पास है द्विघात बहुपद और त्रिघातीय बहुपद। अब हम द्विघातीय बहुपद के रूप में पढ़ेंगे। द्विघात बहुपद के हम शून्यांकों की बात करेंगे कि इस बहुपद को शून्य बनाने वाले अंक कौन-कौन से होते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दिया जाए कि जितने घात का बहुपद है उतने ही उसके शून्यांक प्राप्त होते हैं। एक घात का बहुपद है तो एक शून्यांक प्राप्त होगा, दो घात का बहुपद है तो दो शून्यांक प्राप्त होंगे, तीन घात का बहुपद है तो तीन शून्यांक उसके प्राप्त होंगे, चार घात का है तो चार शून्यांक उसके प्राप्त होंगे। तो आप कह सकते हैं कि जितने घात का बहुपद उतने ही उसके शून्यांक प्राप्त होंगे। तो हमारे पास सबसे पहला जो बहुपद है वो हमारे पास है द्विघात बहुपद। द्विघात बहुपद, इसके व्यापक रूप की बात करें तो व्यापक रूप होता है A X square plus B X plus C. व्यापक रूप की बात करें, द्विघात बहुपद के व्यापक रूप की हम बात करें तो इसका व्यापक रूप होता है A X square plus B X plus C, जहां ए बी और सी अचर राशियां होती हैं और एक्स यहाँ पर चर राशियां होती हैं। अब जैसे आपसे कोई पूछ ले कि एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर से जो भी कुछ गुणा है वो इसका गुणांक कहलाएगा। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा यहाँ पर ए, एक्स का गुणांक अक्स का गुणांक, अक्स का गुणांक है यहाँ पर बी और सी है यहाँ पर अचर राशि, सी है यहाँ पर अचर राशि। तो ये द्विघात बहुपद का व्यापक रूप है। अब हम इसके शून्यांक ज्ञात करेंगे। गुणांकों की बात हो गई हमारे पास, तो शून्यांक जितने घात का बहुपद उतने ही उसके शून्यांक। तो हमारे पास दो घात का बहुपद है तो इसके शून्यांक होंगे दो, कम से ज़्यादा से ज़्यादा इसके शून्यांक कितने प्राप्त होंगे, दो। बाकी जो अपवाद स्थिति अलग है कि कई बहुपद ऐसे होते हैं जिनका कोई शून्यांक नहीं होता, जिनका कोई शून्यांक नहीं होता, जैसे एक्स स्क्वायर माइनस एक, ये एक ऐसा बहुपद है जिसको शून्य बनाने वाला अंक आज तक बना ही नहीं गणित में। तो ये एक ऐसा बहुपद है जिसका कोई शून्यांक नहीं होता, तो ये अपवाद स्थिति अलग होती है हमारी। तो द्विघात बहुपद, तो हम इसके शून्यांक की बात करेंगे, शून्य बनाने वाला अंक की बात करेंगे हम इसमें। अब द्विघात बहुपद के जो शून्यांक होते हैं, शून्यांक ज्ञात करने की जो विधि होती है उसको गुणनखंड विधि कहा जाता है। गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि कहने का मतलब है गुणनखंड विधि से हम इस द्विघात बहुपद के शून्यांक ज्ञात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, पहला क्वेश्चन है, जैसे हमारे पास क्वेश्चन है पहला, x square minus two x minus आठ, x square minus two x minus आठ, इस बहुपद के हमारे को शून्यांक ज्ञात करने हैं। शून्यांक ज्ञात करने हैं। तो बहुपद के हम शून्यांक ज्ञात करेंगे तो हम गुणनखंड विधि का प्रयोग करेंगे। हमारे पास बहुपद है x square minus two x minus का आठ, x square minus two x minus का आठ। अब हम इसके शून्यांक ज्ञात करेंगे तो हम लगाएंगे इसमें गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि से। अब देखो गुणनखंड विधि से द्विघात बहुपद के शून्यांक कैसे ज्ञात होते हैं। तो सबसे पहले हम बहुपद लिखेंगे x square minus two x minus का आठ। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पहले पद को अंतिम पद से गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का आठ एक्स स्क्वायर। पहला पद किससे गुणा हो गया, अंतिम पद से, तो ये हमारे पास ये हो गया आठ माइनस का आठ एक्स स्क्वायर, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे माइनस, एक्स स्क्वायर को आठ से गुणा करेंगे आठ एक्स स्क्वायर। अब हमारे को ऐसी दो संख्याएं लेनी है जिनको गुणा करने पर माइनस का आठ एक्स स्क्वायर आए और जोड़ने घटाने पर माइनस का टू एक्स आए। तो गुणा करने पर आठ, जैसे दो को चार से गुणा करने पर आठ आता है, चार को दो से गुणा करने पर आठ आता है, फिर आठ को एक से गुणा करने पर आठ आता है। तो ऐसे हम दो संख्या ले लेंगे जिनको गुणा करने पर आठ आ रहा है। अब इनको देखेंगे कि जोड़ें या फिर घटाएं तो हमारे पास माइनस का दो आ जाना चाहिए। तो आप देखो दो में से चार घटाएंगे तो हमारे पास आएगा माइनस का दो, और दो को माइनस चार से गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस का आठ। तो वो दो संख्या कौन सी होंगी, दो होगी और दूसरी होगी माइनस का चार, वो यहाँ लिख देंगे हम एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स माइनस का चार एक्स माइनस का आठ।
तीसरा पद ऐसा कैसा लिखा जाएगा, पहला पद ऐसा कैसा लिखा जाएगा, बस बीच में आपको दो ऐसी संख्याएँ लिखनी है जिनको गुणा करने पर पहला पद और अंतिम पद के गुणनफल के बराबर आए और जोड़ने घटाने पर द्वितीय पद प्राप्त प्राप्त हो। अब हमें इन दो पदों में से कॉमन लेना है, हमारे पास x कॉमन आ रहा है और हमारे पास बच रहा है x प्लस का दो। फिर यहाँ जो चिन्ह होता है वही कॉमन आता है, तो यहाँ कॉमन आएगा हमारे पास माइनस का चिन्ह कॉमन आएगा। दोनों में देखो चार का पूरा पूरा भाग जा रहा है तो चार कॉमन आ गया, यहाँ बच गया x। इस माइनस की वजह से ये माइनस बदल जाएगा प्लस में और आठ में चार का भाग देंगे दो। गुणनखंड विधि में हमेशा ही जो कोष्ठकों वाले मान आते हैं ये हमेशा ही बराबर बराबर आते हैं, बराबर नहीं आ रहे हैं इसका मतलब आपको दोबारा चेक करना है कि कहीं ना कहीं मिस्टेक तो नहीं हुई है। अब दोबारा से क्या कॉमन आ रहा है इनमें, x प्लस का दो और क्या बच रहा है हमारे पास, x माइनस का चार। अब हम बहुपद के शून्यांक ज्ञात करेंगे। बहुपद के शून्यांक, बहुपद के शून्यांक। तो बहुपद के शून्यांक ज्ञात करने के लिए सबसे पहले इसको जीरो के बराबर रख दो, उसके बाद में इसको जीरो के बराबर रख दो। X प्लस दो को जीरो के बराबर रखेंगे तो ये प्लस का दो उधर जाकर किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो x बराबर कितना आ जाएगा हमारे पास, माइनस का दो। फिर x माइनस चार बराबर कितना रख देंगे हम, जीरो। तो x बराबर कितना आएगा हमारे पास, माइनस का चार उधर जाकर किसका हो जाएगा, प्लस का। तो ये इस बहुपद के क्या कहलाएंगे, शून्यांक कहलाएंगे। ये कहलाती है अपनी गुणनखंड विधि। तो सबसे पहले हमारे पास बहुपद x square minus two x minus का आठ, गुणनखंड विधि से हमने हल किया, x square minus two x minus आठ। फिर पहले पद को अंतिम पद से गुणा करना है तो हमारे पास आएगा माइनस का आठ एक्स स्क्वायर। फिर ऐसी दो संख्या लेनी है जिनको गुणा करने पर माइनस का आठ एक्स स्क्वायर आए और जोड़ने घटाने पर माइनस का दो एक्स आए। तो हमारे पास वो संख्या होंगी दो एक्स और माइनस का चार x, x square plus two x minus का चार माइनस का आठ। फिर इन दो पदों में से कॉमन लेंगे, एक्स कॉमन आएगा, हमारे पास बचेगा एक्स प्लस का दो। फिर माइनस का चार कॉमन आ रहा है, यहाँ पर जो चिन्ह होता है वही कॉमन आता है, माइनस का चार कॉमन आ रहा है, हमारे पास बच रहा है एक्स प्लस का दो। इस माइनस की वजह से ये माइनस हो गया प्लस में। फिर एक्स प्लस दो दोबारा से कॉमन आ रहा है, हमारे पास बच रहा है एक्स माइनस का चार। अब हम बहुपद के शून्यांक ज्ञात करेंगे। ये इस बहुपद के गुणनखंड कहलाते हैं। इस बहुपद के दो गुणनखंड हो गए, एक एक्स प्लस का दो हो गया और एक एक्स माइनस का चार हो गया। अब बहुपद के शून्यांक ज्ञात करेंगे तो पहले इसको जीरो के बराबर रख देंगे, एक्स प्लस दो बराबर जीरो तो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस का दो। फिर एक्स माइनस चार बराबर जीरो तो एक्स बराबर हो जाएगा चार। इस प्रकार के हमारे पास और भी अनेक एग्जाम्पल्स हैं, उनके हम आसानी से इस प्रकार से हम शून्यांक ज्ञात कर सकते हैं, जिसको हम गुणनखंड गुणनखंड विधि के रूप में पढ़ते हैं। एक दो क्वेश्चन और हल करेंगे जिसके हिसाब से आप आगे अभ्यास करते रहें और क्वेश्चन हल करते रहें। जैसे दूसरा क्वेश्चन है, मान लेते हैं हमारे पास क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस वन। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस वन। ये हमारे पास द्विघात बहुपद के रूप में है, चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस वन। हम इसको हल करेंगे, शून्यांक ज्ञात करेंगे हम इसके। तो देखो हमारे पास द्विघात बहुपद है, द्विघात बहुपद चार एक्स स्क्वायर माइनस का चार एक्स प्लस का एक, ये हमारे पास द्विघात बहुपद है। अब हम इसके शून्यांक ज्ञात करेंगे। तो शून्यांक ज्ञात करने के लिए हम गुणनखंड विधि का प्रयोग करेंगे। गुणनखंड विधि से बहुपद लिखेंगे हम चार एक्स स्क्वायर माइनस का चार एक्स प्लस का एक। वही तरीका अपनाएंगे जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में, पिछले वाले क्वेश्चन में हमने तरीका अपनाया था। पहले पद को हम अंतिम पद से गुणा करेंगे, चार एक्स स्क्वायर एक से गुणा होगा चार एक्स स्क्वायर। अब ऐसी दो संख्या लेनी है जिनको गुणा करने पर चार एक्स स्क्वायर आना चाहिए और जोड़ने घटाने पर हमारे पास आना चाहिए इसमें माइनस का चार। तो वो दो संख्या होगी, देखो दो गुणा दो, दो को दो से गुणा करने पर कितना आता है, चार आता है। अब दोनों जोड़ने घटाने पर जोड़ेंगे तो दो प्लस दो चार हो जाएगा, प्लस का नहीं आना चाहिए, किसका आना चाहिए, माइनस का आना चाहिए। तो यहाँ पर देखो दोनों ही संख्या किसकी होंगी, माइनस की होंगी। माइनस का दो और माइनस का दो कितना हो गया, माइनस का चार। तो हमारे पास संख्या होगी चार एक्स स्क्वायर माइनस का दो एक्स माइनस का दो एक्स और प्लस का एक। अब देखो इन दोनों में से कॉमन लेंगे हम तो हमारे पास कॉमन आ रहा है दो एक्स, यहाँ बच रहा है दो एक्स माइनस का एक, यहाँ जो चिन्ह है वही कॉमन आएगा, इन दोनों में से एक कॉमन आ रहा है और यहाँ बच रहा है दो एक्स माइनस का एक, दो एक्स माइनस का एक। अब देखो कोष्टक वाले पद बराबर है, इसका मतलब हमारा क्वेश्चन सही तरीके से हल हो रहा है। दोबारा से हम कॉमन लेंगे, दो एक्स माइनस का एक कॉमन आएगा और हमारे पास बचेगा दो माइनस का एक। अब हम बहुपद के शून्यांक ज्ञात करेंगे। बहुपद के शून्यांक, बहुपद के शून्यांक पहले हम इसको जीरो के बराबर रखेंगे, दो एक्स माइनस एक बराबर जीरो, तो पहले ये माइनस का एक उधर जाकर प्लस का होगा, दो एक्स बराबर एक, फिर ये दो गुणा में तो कहाँ चला जाएगा, भाग में, तो एक्स बराबर हो जाएगा एक बटा दो। फिर इसको भी जीरो के बराबर रखेंगे हम, तो दो एक्स माइनस का एक बराबर जीरो, तो ये माइनस का एक पहले उधर जाकर प्लस का होगा, फिर ये दो गुणा में तो कहाँ जाएगा, भाग में, और एक्स बराबर आ जाएगा एक बटा दो। ये हमारे पास इस बहुपद के क्या होंगे, शून्यांक होंगे। जो शून्यांक होते हैं वो हमेशा बहुपद में उपस्थित चर राशि के मान होते हैं। चर राशि कौन सी थी इसमें, अक्स, और अक्स के मान हमारे पास हैं एक बटा दो और एक बटा दो। तो इस बहुपद के इस प्रकार से हम क्या कर लेंगे, शून्यांक ज्ञात कर लेंगे। इस तरीके से आप बाकी क्वेश्चन भी आप आसानी से हल कर सकते हैं। जिन जिसको हम गुणनखंड विधि के तहत हल करेंगे। तो चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस एक था तो चार एक्स स्क्वायर हम पहले पद को अंतिम पद से गुणा करेंगे, माइनस प्लस का चार एक्स स्क्वायर आएगा। फिर ऐसी दो संख्या लेंगे जिनको गुणा करने पर चार एक्स स्क्वायर आना चाहिए और जोड़ने घटाने पर माइनस का चार आना चाहिए। तो वो संख्या होंगी माइनस का दो एक्स और माइनस का दो एक्स, तो चार एक्स स्क्वायर माइनस का दो एक्स माइनस का दो एक्स प्लस का एक, इन दोनों में से कॉमन लेंगे, दो एक्स कॉमन आएगा, हमारे पास बचेगा दो एक्स माइनस का एक, फिर यहाँ बचेगा हमारे पास इन दोनों में से माइनस एक कॉमन आएगा, हमारे पास बचेगा दो एक्स माइनस का एक, फिर दो एक्स माइनस का एक फिर से कॉमन आ रहा है, हमारे पास बच रहा है दो एक्स माइनस का एक। अब बहुपद के हम शून्यांक ज्ञात करेंगे, एक बार इसको जीरो के बराबर रख देंगे, दो एक्स माइनस का एक बराबर जीरो, तो दो एक्स बराबर पहले माइनस का एक उधर जाकर प्लस का होगा, एक्स बराबर हो जाएगा एक बटा दो। फिर इस दो एक्स माइनस एक को जीरो के बराबर रखेंगे तो दो एक्स बराबर हो जाएगा एक और एक्स बराबर हो जाएगा एक बटा दो। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, द्विघात बहुपद के शून्यांक ज्ञात कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम क्वेश्चन को हल करेंगे। इसके बाद में हमारे पास नया टॉपिक आता है बहुपद में विभाजन एल्गोरिथमिक। विभाजन एल्गोरिथमिक, विभाजन एल्गोरिथमिक से हम क्या करते हैं, उच्च घात के बहुपद में निम्नतम घात के बहुपद का भाग देते हैं। विभाजन एल्गोरिथमिक में हम उच्च घात के बहुपद में निम्नतम घात के बहुपद का भाग देंगे और भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे। विभाजन एल्गोरिथमिक। अगला टॉपिक है हमारा विभाजन एल्गोरिथमिक। विभाजन एल्गोरिथमिक। एल्गोरिथमिक नाम के गणितज्ञ ने एक सूत्र दिया था कि एफ एक्स बराबर जी एक्स गुणा Q X plus R X. ये विभाजन एल्गोरिथमिक सत्यता की जांच होती, जांच के लिए भी आप इस सूत्र का प्रयोग कर सकते हैं। और ये हमारे पास विभाजन एल्गोरिथमिक का सूत्र भी है, एफ एक्स बराबर जी एक्स गुणा Q X plus R X. F X भाज्य होता है, जिस बहुपद में भाग दिया जाता है उसको भाज्य एफ एक्स, जिसका भाग दिया जाता है उसको भाजक जी एक्स, और जितनी बार भाग जाएगा वो भागफल, और ये होता है शेषफल। तो हमारे पास विभाजन एल्गोरिथमिक में एफ एक्स दिया जाएगा, भाज्य दिया जाएगा और जी एक्स भाजक दिया जाएगा। तो जी एक्स भाजक का हम क्या करेंगे, एफ एक्स भाज्य में भाग देंगे और भागफल और शेषफल प्राप्त करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल फर्स्ट है, जैसे हमारे को विभाजन एल्गोरिथमिक की सहायता से भागफल और शेषफल ज्ञात करना है, तो विभाजन एल्गोरिथमिक की सहायता से भागफल और शेषफल ज्ञात करने के लिए देखो एग्जाम्पल हमारा फर्स्ट है, हमारे को एफ एक्स दे रखा है, एफ एक्स का मान है जैसे हमारे पास है Three x cube plus x square plus two x plus five. और हमारे पास जी एक्स का मान है हमारे पास, जिसका हमें भाग देना है one plus two x plus x square. इसको आप सही तरीके से लिखेंगे, घटती हुई घातों में लिखेंगे x square plus two x plus one. देखो यहाँ भी एक्स स्क्वायर प्लस का है, यहाँ भी प्लस का है, यहाँ भी ये भी दो एक्स भी प्लस का है, यहाँ ये दो एक्स भी प्लस का है, और एक भी यहाँ प्लस का है और एक यहाँ ये भी प्लस का है। अब हम विभाजन एल्गोरिथम की सहायता से भाग देंगे और भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे। तो विभाजन एल्गोरिथमिक, विभाजन एल्गोरिथमिक से सबसे पहले हम ढांचा तैयार करेंगे। इस प्रकार से एक ढांचा तैयार कर लेंगे आप। यहाँ आप भाज्य लिखेंगे three x cube plus x square plus two x plus का फाइव। यहाँ लिखेंगे आप भाजक x square plus two x plus का एक। अब हम भाग देंगे और भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे। तो देखो आपको हमेशा ही जो भाज्य है वो लिखना इस प्रकार से लिखना होता है कि घटती हुई घातों में होना चाहिए। यहाँ घात तीन है, फिर दो है, फिर एक है। ऐसे आप भाज्य को लिखेंगे घात दो फिर एक। अब हमारे को केवल पहले पद का ही ध्यान रखना है, इसका पहला पद और इसका पहला पद। हम पहले पद में भाग देंगे थ्री एक्स क्यूब में हम भाग देंगे एक्स स्क्वायर का। इस थ्री एक्स क्यूब में भाग देना है हमारे को एक्स स्क्वायर का। देखो एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, एक्स बचेगा। यहाँ कितना बच गया हमारे पास, तीन एक्स। ये जो तीन एक्स बच रहा है हमारे पास, इस तीन एक्स को इन तीनों से गुणा करके यहाँ लिखना है। गुणा करते समय यदि घात तीन में आ रहा है कोई बहुपद तो तीन के नीचे लिखना है, एक्स क्यूब के नीचे लिखना है। घात दो में आ रहा है तो दो के नीचे लिखना है, और घात एक में आ रहा है तो एक के नीचे आपको लिखना है। अब देखो यहाँ हमारे पास आ जाएगा तीन एक्स। ये तीन एक्स इस एक्स स्क्वायर से गुणा होगा तो तीन एक्स गुणा एक्स स्क्वायर, तो यहाँ एक है, दो और एक तीन, हमारे पास होगा थ्री एक्स क्यूब। यहाँ एक्स क्यूब के पद के नीचे लिख दिया जाएगा इसको। फिर तीन एक्स गुणा होगा दो एक्स से तो ये होगा छः एक्स स्क्वायर। फिर एक गुणा होगा तीन एक्स से तो ये होगा थ्री एक्स। देखो एक्स के नीचे एक्स लिखा है हमने, एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर लिखा है, एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब लिखा है हमने। तो इस प्रकार से आप एक्स की घात तीन के रूप में बहुपद आ रहा है तो एक्स की घात तीन के नीचे लिखेंगे, एक्स की घात दो में आ रहा है तो एक्स की घात दो के नीचे, एक्स के रूप में तो एक्स के नीचे लिखेंगे आप। अब हम इनके चिन्ह परिवर्तित करेंगे। चिन्ह परिवर्तित देखो नीचे वाले मानों के रूप में होगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ प्लस है तो माइनस। ये देखो प्लस माइनस कैंसिल हो गया। यहाँ पर एक एक्स स्क्वायर है हमारे पास, एक एक्स स्क्वायर में से छः एक्स स्क्वायर जाएंगे तो माइनस का पाँच एक्स स्क्वायर, दो एक्स में से तीन एक्स जाएंगे तो माइनस का एक एक्स और ये प्लस का पाँच। वही तरीका अपनाना है, इस बहुपद में आपको इस बहुपद का भाग देना है। माइनस पाँच एक्स स्क्वायर में आपको भाग देना है एक्स स्क्वायर का। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, कितना है माइनस का पाँच। ये माइनस का पाँच इन तीनों से गुणा होगा तो यहाँ आ जाएगा माइनस का पाँच। ये हो गया माइनस का पाँच एक्स स्क्वायर, फिर माइनस का पाँच दो एक्स से गुणा होगा दस एक्स, फिर माइनस का एक माइनस पाँच गुणा होगा माइनस का पाँच। अब हम परिवर्तित करेंगे इनके, ये माइनस का प्लस प्लस माइनस का प्लस। अब देखो ये तो कैंसिल हो गया माइनस प्लस, दस एक्स प्लस का और एक एक्स माइनस का, तो हमारे पास आएगा नौ एक्स, पाँच भी प्लस का और पाँच भी प्लस का, तो पाँच पाँच हो गए हमारे पास दस। तो इस प्रकार से हमारे पास आगे हल हो रहा है। अब यहाँ देखो घात कितनी है, एक है, और यहाँ घात कितनी है दो। अब भाग नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ ये जो अक्षी घात है वो इस वाले भाजक की घात से कम रह गई, तो उत्तम घात वाले बहुपद में हम भाग दे सकते हैं। तो हमारे पास अब ये हमारे पास शेषफल के रूप में प्राप्त होगा, तो आप कह देंगे अतः क्यू अक्स, क्यू अक्स भागफल के रूप में प्राप्त हो रहा है हमारे पास तीन एक्स माइनस का पाँच, और जो शेषफल है आर एक्स, वो आर एक्स प्राप्त हो रहा है हमारे पास नौ एक्स प्लस का दस ए एन एस। इस प्रकार से हम विभाजन एल्गोरिथम की सहायता से उच्च घात के बहुपद में निम्नतम घात के बहुपद का भाग दे सकते हैं और भागफल और शेषफल ज्ञात कर सकते हैं। इसी टाइप का हम एक दूसरा क्वेश्चन और हल करेंगे जिस, जिससे कि आपको ये इस टॉपिक के बारे में जो भी जानकारी दी गई है, सूत्र के बारे में बताया गया है, वो अच्छी तरीके से समझ में आ सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन और हल करते हैं हम एक। दोबारा से आप ध्यान देंगे, यदि कहीं मिस्टेक हो रही है, आपसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप दोबारा से ध्यान देंगे। इसी टाइप का आपको दोबारा से एक क्वेश्चन और समझाया जा रहा है और बाकी आप अपनी बुक से क्वेश्चन उठाएं, एफ एक्स लिखें, जी एक्स लिखें और भागफल और शेषफल ज्ञात कीजिए। अब हमारे पास दूसरा एग्जाम्पल है। अब हमारे को एफ एक्स दे रखा है, मान लेते हैं इसे किताब का क्वेश्चन उठाते हैं हम। एफ एक्स है हमारे पास नौ इंटू एक्स घात चार माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस का चार। जी एक्स है हमारे पास three x square plus x minus एक। देखो जी एक्स और जो एफ एक्स है वो सही तरीके से लिखे हुए हैं, घात चार उसके बाद में कम दो फिर अचर राशि, घात दो फिर एक फिर अचर राशि, तो इस कोई दिक्कत नहीं है, सही तरीके से लिखे हुए हैं। अब हम भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे विभाजन एल्गोरिथमिक से, विभाजन एल्गोरिथमिक से भागफल और शेषफल ज्ञात करते हैं हम।
तो सबसे पहले ढांचा तैयार करेंगे, जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में हमने हल किया था वैसे के वैसे इसको हल करेंगे। ये हमने ढांचा तैयार कर लिया है। यहाँ लिखेंगे हम भाज्य नौ इंटू अक्स घात चार माइनस चार अक्स स्क्वायर प्लस का चार। यहाँ लिखेंगे हम भाजक थ्री अक्स स्क्वायर प्लस का अक्स माइनस का एक। वही तरीका पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही हल करेंगे। इसको पहले पद का ही ध्यान रखना है। पहले पद में आपको इस पहले पद का भाग देना है। तो हमारे पास पहला पद है नौ इंटू अक्स घात चार, इसमें भाग देना है हमारे को three x square, three x square. देखो तीन तिया नौ और यहाँ अक्स स्क्वायर अक्स घात चार से कटेगा तो अक्स घात दो, यानी हमारे पास बचेगा थ्री एक्स स्क्वायर। ये थ्री एक्स स्क्वायर इन तीनों से गुणा होगा तो यहाँ हम लिख देंगे three x square. Three x square three x square से गुणा होगा नौ इंटू अक्स घात चार, फिर प्लस प्लस से गुणा होगा प्लस एक्स को थ्री एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे थ्री एक्स क्यूब। अब देखो हमारे पास एक्स क्यूब का पद नहीं है यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे एक्स क्यूब का पद आगे लिख देंगे। यहाँ लिख देंगे प्लस का थ्री एक्स क्यूब, फिर माइनस का एक थ्री एक्स स्क्वायर से गुणा होगा माइनस का three x square. X square का पद था तो एक्स स्क्वायर के पद के नीचे लिख दिया हमने। अब आगे देखो चिन्ह परिवर्तित करेंगे, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस। ये देखो प्लस माइनस कैंसिल हो गया, ये हो गया माइनस का थ्री एक्स क्यूब, ये हो गया तीन प्लस का और चार माइनस का, माइनस का एक एक्स स्क्वायर और प्लस का चार, प्लस का चार। अब आगे देखो वही तरीका अपनाएंगे, अभी भी घात तीन दो से ज़्यादा है, भाग जा सकता है, तो माइनस का थ्री एक्स क्यूब में हम भाग देंगे थ्री एक्स स्क्वायर का, तीन से तीन कैंसिल और ये भाग गया एक्स बार, तो हमारे पास आ गया माइनस का एक्स, माइनस का एक्स। यहाँ लिख देंगे हम माइनस का एक्स, ये हो गया माइनस का थ्री एक्स क्यूब, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे माइनस, एक्स को एक्स से गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया माइनस का एक्स स्क्वायर। फिर माइनस एक को माइनस एक्स से गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा प्लस का एक्स, एक्स का पद है नहीं है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है, आगे लिख देंगे हम। अब हम चिन्ह परिवर्तित करेंगे, माइनस का प्लस, प्लस माइनस का प्लस, प्लस का माइनस। देखो ये माइनस प्लस कैंसिल हो गया, ये भी माइनस प्लस कैंसिल हो गया, हमारे पास बच गया चार माइनस का एक्स। अब आप आगे देखें कि एक्स की घात यहाँ पर एक है और यहाँ पर है दो, अब आगे भाग नहीं जा सकता, तो हमारे पास भागफल और शेषफल के रूप में मान प्राप्त हुए हैं। अब हम भागफल और शेषफल के रूप में जो भी मान प्राप्त हुआ वो यहाँ लिख देंगे। अब आगे लिख देंगे अतः हमारे पास भागफल प्राप्त हुआ है, क्यू एक्स प्राप्त हुआ है हमारे पास थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का अक्स और आर एक्स जो शेषफल कहते हैं जिसको आर एक्स प्राप्त हुआ है चार minus x A N S. इस प्रकार से आप विभाजन एल्गोरिथमिक की सहायता से आप भागफल और शेषफल ज्ञात कर सकते हैं। ये था हमारे पास विभाजन एल्गोरिथमिक एफ एक्स बराबर जी एक्स गुणा Q X plus R X, भाज्य, भाजक, भागफल और शेषफल। विभाजन एल्गोरिथमिक की सहायता से हम भागफल और उच्च घात के बहुपद में निम्नतम घात के बहुपद का भाग देकर भागफल और शेषफल प्राप्त करते हैं। जैसे हमारे पास अभी दो एग्जाम्पल हल किए हमने इस टाइप के, तो पहला एग्जाम्पल जो हल हुआ था उसके बाद में दूसरा एग्जाम्पल एफ एक्स दे रखा है नौ इंटू एक्स घात चार माइनस एक्स स्क्वायर प्लस का चार, जी एक्स है हमारे पास three x square plus x minus का एक। अब हम एफ एक्स में जी एक्स का भाग देंगे, विभाजन एल्गोरिथमिक से भाग दिया हमने। इस पहले पद का ध्यान रखना है, पहले पद में आपको भाग देना है थ्री एक्स स्क्वायर का जितनी बार भाग जाए वो यहाँ लिखना है आपको, फिर उसको जितनी बार भाग है उसको इन तीनों पदों से गुणा करके आपको लिखना है। एक्स स्क्वायर का पद आ रहा है तो एक्स स्क्वायर के नीचे लिखना है, एक्स क्यूब का पद आ रहा है तो एक्स क्यूब के पद के नीचे लिखना है, और एक्स घात चार के रूप में आ रहा है तो एक्स घात चार के रूप में आप लिखेंगे, उसी के नीचे लिखेंगे। इस प्रकार से इसको हल करेंगे तो हमारे पास लास्ट में आएगा चार माइनस का एक्स। अब यहाँ एक्स की घात है एक, यहाँ पर है दो, अब भाग नहीं दिया जा सकता तो हमारे पास भागफल आ गया तीन एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और शेषफल आ गया हमारे पास चार माइनस का एक्स। तो इस प्रकार से हम भागफल और शेषफल ज्ञात करते हैं। इसके बाद में हम भाग दे रहे हैं, हमारे पास भागफल और शेषफल प्राप्त हो रहा है। यदि <clears throat> यदि शेष शेषफल जीरो प्राप्त होता है, यदि आर एक्स का मान जीरो प्राप्त होता है, आर एक्स का मान आर एक्स बराबर जीरो प्राप्त होता है, तो आप कह सकते हैं कि जो बहुपद जी एक्स है, बहुपद जी एक्स है वो बहुपद एफ एक्स का एक गुणनखंड होगा। ये इसी तरीके से आपको भाग देना है और भाग देते समय यदि शेषफल यानी पूरा पूरा भाग चला जाता है, भाग देते समय यदि शेषफल जीरो प्राप्त हो रहा है तो आप कह सकते हैं कि जो बहुपद जी एक्स है वो बहुपद एफ एक्स का एक गुणनखंड होगा। इस प्रकार से आप बाकी के जो क्वेश्चन है नोटबुक से वो आप हल करें।